Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आप देख रहे हैं गुम है किसी के प्यार में। आप आगे देखेंगे कि शांतनु सभी से कहते हैं कि बेटा आप यहाँ रुक जाओ और हम चाहते हैं कि आप यहाँ पर रुक कर के पढ़ाई पूरी करो। सभी कहती है कि नहीं सर, मैं यहाँ नहीं रुक सकती, आज का एग्ज़ाम दे करके मैं यहाँ से हमेशा के लिए रामटेक चली जाऊँगी। इधर ईशान सभी से माफ़ी मांगने की ट्राई कर रहा है। वो कोशिश कर रहा है कि वो किस तरह से सभी से माफ़ी मांगे और वो शीशे में देख करके ये प्रैक्टिस कर रहा है कि सभी से वो किस तरह से सॉरी बोले और वो ट्राई करता है कि वो सभी से कहेगा, मैम I am sorry, लेकिन उसे लगता है कि मैम अच्छा नहीं लगेगा। तो फिर वो दूसरी तरह से ट्राई करता है कि वो सभी से किस तरह से सॉरी बोले, लेकिन उसे हो नहीं रहा है। फिर वो सोचता है कि वो क्या करे। फिर पानी पीता है और वो सोचता है कि गूगल बाबा से हेल्प लेते हैं। तो वो मोबाइल में सर्च करता है कि किसी लड़की से सॉरी बोलना हो तो कैसे बोले। फिर वो मोबाइल से हेल्प लेने की सोचता है। वो ये सोचता है कि गूगल बाबा से हेल्प लेते हैं। तो वो मोबाइल में सर्च करता है और मोबाइल में वीडियो प्ले करके देखता है। तो उसमें ये तो नहीं बताते हैं कि सॉरी कैसे बोलें, लेकिन वो अपनी गर्लफ्रेंड को गिफ्ट्स वगैरह देने का दिखा रहे हैं। तो ईशान सोचता है कि वो मेरी कोई गर्लफ्रेंड थोड़ी ना है। फिर वो ये सोच करके बैठ जाता है। इधर सभी कॉलेज जाती है और वो कॉलेज में पहुँच करके अपने पुराने दिन सोचती है कि वो कैसे फ़र्स्ट टाइम आई थी भोसले इंस्टीट्यूट में और कैसे वो उसने अंदर एंट्री ली और वो सोच रही होती तब तक उसकी फ्रेंड्स आ जाती हैं और उससे बात करती हैं। वो कहती हैं कि सभी तुम चली जाओगी, हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा और मेरी मम्मी तो आज तुमसे मिलने वाली थी, उनको लगा कि जब से तुम मेरी फ्रेंड बनी हो तब से मैं और समझदार हो गई हूँ और पढ़ाई करने लगी हूँ। फिर सभी कहती है कि मैं रामटेक जा रही हूँ, कोई इस दुनिया से थोड़ी ना जा रही हूँ, हम दोनों लोग टच में रहेंगे। ईशान आ जाता है तो सभी वहाँ से चली जाती है। सभी क्लास में जा कर के बैठती है तो आयुष और कबीर दोनों मिलके सभी को परेशान करते हैं। वो गालिब का एक शेर सुनाते हैं और जिसमें सभी की बेइज्जती करते हैं। तो सभी की फ्रेंड सभी का फेवर लेकर बोलती हैं कि सभी इस कॉलेज से बेइज्जत होकर नहीं जा रही है, वो इस कॉलेज को लात मार के जा रही है। और ध्रुवा और आयुष मिलकर के सभी की बहुत बेइज्जती करते हैं। तो सभी एक शमशेर सिंह का शेर सुनाती है जो कि ध्रुवा को समझ में नहीं आता है। सारे क्लास के बच्चे देख रहे होते हैं। तो सभी कहती है तुम घर जाकर अपने बड़ों से पूछना, और सभी लोग हंसने लगते हैं। और फिर उसके बाद वहाँ पर साठे सर आ जाते हैं। तो साठे सर सभी बच्चों से कहते हैं कि स्टूडेंट्स आपको ये पर्चे दिए जा रहे हैं, लेकिन बेल बजने के बाद ही आप अपना पेपर स्टार्ट करेंगे।
और ईशान आ जाता है। ईशान सभी स्टूडेंट्स को ऑल द बेस्ट बोलता है और वो सभी की तरफ़ देखता है तो सभी मुँह घुमा लेती है और ईशान फिर वहाँ से चला जाता है। फिर पेपर स्टार्ट होता है तो सभी अपना पेपर कर रही होती है। इतने में आप देखेंगे कि ध्रुवा चीटिंग करती है, वो चिट्स लाई है और ध्रुवा से आयुष चिट माँगता है तो सभी देखने लगती है। तो ध्रुवा आयुष को चिट दे देती है तो आयुष भी चीटिंग कर रहा होता है। ध्रुवा और आयुष दोनों मिलकर के चिट से अपनी कॉपी में क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और क्लास के और भी बच्चे चीटिंग करते हैं। सभी ये देखकर कुछ नहीं बोलती है और कबीर है, वो भी चीटिंग कर रहा होता है। तो ध्रुवा कबीर से भी चिट लेती है। फिर इधर दोबारा से आयुष ध्रुवा से चिट माँगता है तो ध्रुवा आयुष को चिट देती है। तो सभी के डेस्क पे गिर के तो सभी परेशान होती है तो वो साठे सर से कहती है, पर साठे सर से ध्रुवा और आयुष कहते हैं कि सर ये झूठ बोल रही है, हम चीटिंग नहीं कर रहे हैं। साठे सर सभी से कहते हैं कि तुम क्लास से बाहर निकल जाओ। तो सभी कहती है कि सर ये लोग चीटिंग कर रहे हैं, आपने तो खुद देखा है। साठे सर कह रहे हैं कि ये लोग तो चीटिंग नहीं कर रहे हैं, पर तुम ज़रूर पूरी क्लास को डिस्टर्ब कर रही हो। तो उसके फ्रेंड्स भी खड़े होकर कहते हैं कि सर हमने भी देखा है कि ये लोग चीटिंग कर रहे थे। तो साठे सर कहते हैं तुम लोग भी क्लास से बाहर निकल जाओ। और सभी से कहते हैं मैं तो तुम्हारी आंसर शीट पे भी लिख दूँगा। तो सभी सॉरी बोल के बैठ जाती है और अपना पेपर करने लगती है। फिर उसका पेपर गिर जाता है तो वो अपना पेपर उठा करके रखती है। इतने में आयुष उसके आंसर शीट पे चिट रख देता है और वो अपना पेपर जमा कर देती है। जब उसका आंसर शीट जमा होती है तो उसके आंसर शीट से चिट गिरती है। ये निशी देख लेता है और निशी सभी से पूछता है ये क्या है? तो सभी कहती है कि सर ये मेरी नहीं है। तो निशी कहता है ये आपकी आंसर शीट से गिरी है, मैंने खुद देखा है। तो सभी कहती है कि सर आप मेरी कॉपी से मिला लीजिए, मैच कर लीजिए मेरी आंसर शीट से। तो निशी उसकी बात को नहीं सुनता है और निशी कहता है कि तुमने चीटिंग की है। तो सभी कहती है सर मैंने चीटिंग नहीं की है, चीटिंग तो आयुष और ध्रुवा कर रहे थे और साठे सर ने भी देखा था। पर निशी नहीं मानता है। तो साठे सर कहते हैं कि सर ये चीटिंग खुद कर रही थी, मैंने ध्रुवा और आयुष को तो चीटिंग करते नहीं देखा, पर ये ज़रूर पूरी क्लास को डिस्टर्ब कर रही थी। तो साठे सर कहते हैं ऐसी स्टूडेंट्स पे तो कार्रवाई करनी चाहिए। तो निशी उससे कहता है कि तुमने चीटिंग की है, लेकिन उसकी बात कोई नहीं सुन रहा होता है। तो निशी ईशान से कहता है, तो ईशान कहता है कि ये मैटर बोर्ड मीटिंग में रखा जाएगा, मैं बोर्ड मीटिंग के अरेंज करवाता हूँ। और ईशान सभी से कहता है कि मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी, तुम इतनी ब्रिलियंट स्टूडेंट हो, तुमने सारे एग्ज़ाम सब क्वालिफाई।